Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं geology honours first semester syllabus के बारे में। यहाँ पर देखेंगे कौन-कौन सी टॉपिक आपको कवर करनी है, कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे नोट्स बनाना है, कौन-कौन से बुक का आपको इस्तेमाल करना है। आप जो सिलेबस देख रहे हैं ये रांची यूनिवर्सिटी की सिलेबस है। जितने भी एफिलेटेड कॉलेजेस है रांची यूनिवर्सिटी से सेम आपका सिलेबस यहाँ पर फॉलो होता है। झारखंड के किसी भी कॉलेज में आपको बता दूँ सिलेबस का यहाँ पर जो है टॉपिक सेम देखने को मिलेगा, हो सकता है पैटर्न में आपको डिफरेंस देखने को मिले। बात करेंगे यहाँ पर जो है क्या क्या बातें बताई गई है। सबसे पहले आप स्ट्रक्चर देख लीजिए। यहाँ पर जो है चार आपके पेपर होंगे, दो आपका मेन पेपर होगा जो कि रहेगा को वन कोर टू। यहाँ पर देखिए मार्किंग की बात भी करेंगे। यहाँ चलते हैं नीचे, यहाँ पर जो है आपका सिलेबस आ गया। बस देखिए ये जो है आपका सिलेबस है, ठीक है। पेपर पहला आपका अर्थ सिस्टम साइंस है। यहाँ पर उसमें जो है आपको बताया गया है पंद्रह मार्क्स की आपकी मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन होंगी और जो है सिक्सटी मार्क्स का यहाँ पर आपका होगा एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन। दो आपके फ़र्स्ट ईयर में सेमेस्टर होते हैं, सेम आपको मार्क्स देखने को मिलेगा। पासिंग मार्क्स थर्टी है, थर्टी लाते हैं आप, पास हो जाते हैं। यहाँ पर पहला पेपर है ये अर्थ सिस्टम साइंस। यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले देखना है यूनिट वन। यूनिट वन में क्या है तो देखिए आपको एक मेन टॉपिक बताई गई, ठीक है। हेडिंग है ये अर्थ एज अ प्लानेट। तो इसमें जो है सबसे पहले अगर आप पढ़ेंगे तो अर्थ एज अ प्लानेट आप देखिए उसको नोट्स बनाइए, एक इंट्रोडक्शन नोट्स आपको बनाना है, ज़्यादा नहीं, ह्यूज नहीं बनाइएगा। उसके बाद जो आप देखिए यहाँ पर सब टॉपिक आपको देखने को मिलेगी, dynamic planet earth through geology. फिर जो है आपको यहाँ पर देखिएगा फुल स्टॉप देखने को मिल रहा है। फिर introduction to various branches of the earth science. तो ये जो है दो सब टॉपिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं। दोनों में जो है आपको नोट्स बनाना है क्योंकि क्वेश्चंस बस इसी से आते हैं, क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस नहीं आता। जितनी आपको सिलेबस में टॉपिक दिख रही हैं बस इसी से आपसे क्वेश्चन पूछ दिए जाएंगे, डायरेक्टली उठा कर पटक देते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए बात करें general characteristics and origin of universe, ये जो है आपका सिंपल एक टॉपिक हो गया। Solar system and its planet, ये आपका टॉपिक हो गया। तो ये जो है इसी टॉपिक्स पे आपको नोट्स बनाना है और जो है जितने यहाँ पर मल्टीपल टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे अर्थ की बात करें, earth in a solar system, origin बतानी है, साइज बताना है, शेप बताना है, mass density, rotational and revolution parameters and its age, ये भी आपको बताना होगा। इसमें किस तरह से प्रिपेयर करें तो देखिए 15 मार्क्स के हिसाब से यहाँ पर बनाइएगा नोट्स। 15 मार्क्स में कितना पेज इनफ है, 6 पेज, यानी दोनों साइड मिलाकर बता रहा हूँ, ऐसे 12 हो जाएगा। 6 पेज आप लिखते हैं इनफ है, 7 पेज भी लिख सकते हैं, 8 पेज भी लिख सकते हैं, ये आपकी जो है स्पीड पे डिपेंड करता है। पर जो है नोट्स बनाइए वो 10 पेज की मिनिमम बनाइए, यहाँ पर काफ़ी अच्छा होता है 10 पेज में। 10 पेज में होगा क्या आपको जो है यहाँ पर मेमोराइज भी करेंगे आप तो 6 पेज इजिली यहाँ पर लिख सकते हैं। इंटीरियर ऑफ the earth की बात करें, यहाँ पर जो है आपको कौन कौन से टॉपिक देखने को मिलेंगे, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, इसमें भी आपको काफ़ी डिटेल्स में नोट बनाना है। फिर जो है अर्थ मैग्नेटिक फील्ड आपको बनानी है, convection in the earth core and the production of its magnetic field आपको पढ़ना है। उसके बाद जो है आपकी आ जाएगी यूनिट थ्री, प्लेट टेक्टोनिक्स आपको पढ़नी होगी। ये जो है इसमें काफ़ी सारे थ्योरीज दी हुई है, उसे आपको अच्छे से कवर कर लेना है। Sea floor spreading and the continental drift theory, plate tectonics की थ्योरी है, तो इनमें जो है अच्छे से नोट्स बनाना है। देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेट टेक्टोनिक एक अलग बात है, यहाँ सी फ्लोर स्प्रेडिंग एक अलग थ्योरी है, कॉन्टिनेंटल थ्योरी, ड्रिफ्ट थ्योरी जो है ये अलग है। तो तीनों में आपको नोट्स बनानी है। उससे पहले प्लेट टेक्टोनिक का इंट्रोडक्शन आपको दे देना है। फिर उसी तरह आप सब में देखेंगे वोल्केनोस के टाइप है, प्रोडक्शन है, their distribution है, फिर जो है origin of ocean, continent, mountain and rift valleys, earthquake and earthquake belts आपकी है।
फिर यहाँ पर देखिए चौथे यूनिट पे तो हाइड्रोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर आपको बताया गया है, तो इसमें भी आपको शॉर्ट नोट बनाना है। बहुत ह्यूज टॉपिक है हाइड्रोस्फीयर एटमॉस्फेयर, पर इसमें जो है बस टॉपिक पे जमे रहिएगा। यहाँ पर आपको किसी भी तरह दस पेज का नोट्स बना लेना है, छोटा छोटा आप सब में लिखिए एक एक पेज, ये इनफ हो जाएगा। सोइल में बनाना है आपको नोट, सोइल का यहाँ पर ज़्यादा कुछ है नहीं, आपको सिंपल टॉपिक देखने को मिल जाएगा जो ईजिली आप बना लेंगे। Understanding the past form stratigraphic record आपको यहाँ पर बनानी है। बुक्स के नाम यहाँ पर दे दिए गए, मल्टीपल बुक्स है, पर टीचर जो बताए वही लीजिएगा। लाइब्रेरी में यहाँ पर अगर अवेलेबल हो आपके पास, इन बुक को देख सकते हैं, सजेस्टेड रीडिंग दी हुई है तो आप यूज कर सकते हैं। इंटरनेट में काफ़ी ज़्यादा सोर्स है, याद रखिएगा। ये जो है कहीं ना कहीं ज्योग्राफी से रिलेटेड है, इसलिए आपको मटेरियल बहुत ज़्यादा मिल जाता है। यूपीएससी में जो है ज्योग्राफी यहाँ पर जो है काफ़ी लोग लेते हैं अपना पेपर, मेन पेपर, ठीक है, इसलिए जो आप देखेंगे यहाँ पर मटेरियल काफ़ी सारे अवेलेबल है, इसलिए प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। इंटरनेट से बिल्कुल पढ़ाई कर सकते हैं आप। यहाँ पर सेकंड पेपर क्या है आपका, यहाँ सेकंड पेपर की मार्किंग की बात करें, सेम आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। पच्चीस प्रैक्टिकल की मार्किंग है, इसलिए यहाँ पर जो है आपको शुरू में देखने को मिलेगा कि सेवेंटी फाइव मार्क्स के थे। यहाँ पर बात करें तो देखिए आपके जो है मिनरलोलॉजी आपकी है और क्रिस्टलोग्राफी आपकी यहाँ पर जो है पहले यहाँ पर रहने वाले है टॉपिक, ठीक है, उसी टॉपिक को आपको कवर करना है। कैसे पढ़ना है, सेम जैसा कि मैंने बताया इससे पहले वाले पेपर को, आपको सबसे पहले यूनिट वन की टॉपिक देखनी है, क्या है क्रिस्टलोग्राफी है, तो वहाँ पर जो है उस पर इंट्रोडक्शन नोट, उसके बाद जो है आपको सब टॉपिक्स पे नोट्स बनाने हैं। और जो है पंद्रह मार्क्स यहाँ पर बतला दूँ, लॉन्ग जो क्वेश्चंस आएंगे वो पंद्रह मार्क्स के आएंगे। पंद्रह मार्क्स के हिसाब से सबको बनाइए, शॉर्ट भी लिख लीजिएगा, लॉन्ग आंसर भी अगर आ जाए तो आप इसे ईजिली बना लेंगे। तो यहाँ पर जो है चार आपको यूनिट देखने को मिल रहे हैं और अभी तक जो है आपको आइडिया हो गया हो यहाँ पर कैसे कवर करना है। काफ़ी लोग सर जो है कमेंट करके मुझसे पूछते हैं यहाँ पर कि हमारे सिलेबस को भी बताइए, तो देखिए काफ़ी सारे ऑलरेडी मैंने सिलेबस अपलोड कर रखी है। आप सर्च कीजिएगा Student Pedia syllabus, तो आपको रांची यूनिवर्सिटी की भी सिलेबस और बाकी यूनिवर्सिटीज़ की भी सिलेबस वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर जो है कुछ प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, best of luck.